Welcome friends, इस वीडियो में आधुनिक भारत के BPSC द्वारा पूछे गए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये पार्ट आपकी थ्री है। इसका पहले आधुनिक भारत के पार्ट वन और पार्ट टू अपलोड हो चुका है और प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत भी अपलोड हो चुका है। जो नहीं देखे जाकर देख लीजिएगा, प्ले लिस्ट में सारे वीडियो मिल जाएंगे। आपको बता दें कि जो BPSC एग्जाम होता है उसमें बहुत ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का रिपीटेशन होता है, खासकर हिस्ट्री में। और हिस्ट्री में करीब आपसे पैंतीस से चालीस प्रश्न पूछे जाते हैं, जो आपके रिजल्ट पर बहुत बड़ा इफेक्ट पहुंचाता है हिस्ट्री, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन कि गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था। तो गदर क्रांति छिड़ने का जो सबसे महत्वपूर्ण कारण था प्रथम महायुद्ध का शुरू होना। ये कब शुरू होता है? तो उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में शुरू होता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसके द्वारा बोला गया था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बोला गया था, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए। स्वराज जो है आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो वह की गई है सी राजगोपालाचारी के द्वारा, ठीक है, सी राजगोपालाचारी के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखा? तो इंडिया फॉर इंडियंस जो बुक है ये लिखा गया है सी आर दास के द्वारा, ठीक है, सी आर दास के द्वारा, चितरंजन दास के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस नेता ने उन्नीस सौ छह में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की? तो दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है, कलकत्ता कांग्रेस की अध्यक्षता उन्नीस सौ छह में दादा भाई नौरोजी ने की थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? तो आगा खां और नवाब सलीमुल्लाह खान दोनों के द्वारा किया गया था। लेकिन इस बात को ध्यान रखना है कि जो सबसे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें सही है नवाब सलीमुल्लाह खान का ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रोल था, तो इसीलिए जो सबसे ज़्यादा सही है इसका आंसर हो जाएगा डी, यहाँ पर सबसे अधिक सही हो जाएगा। लेकिन अब तो आता है ई भी ऑप्शन आता है, ठीक है, अगर अब ई क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो जाएगा तो आपको ई ऑप्शन लगाना है, ठीक है, ई ऑप्शन लगाइएगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ छह में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की, तो क्या प्रार्थना की थी? तो प्रार्थना की गई थी कि मुसलमानों के लिए जो है पृथक निर्वाचन वर्ग की व्यवस्था की जाए, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया?
तो आपका आरंभ किया भारत परिषद अधिनियम 1909, ठीक है, भारत परिषद अधिनियम 1909। एक तरीके से जो है भारत परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा ही जो है पाकिस्तान की नींव रखा जाती है, ठीक है, पाकिस्तान की नींव रखा जाती है कि भारत आगे चल के टूटेगा ही टूटेगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसका योगदान होम रूल लीग के स्थापना में नहीं था? तो चार ऑप्शन दिया गया है, बाल गंगाधर तिलक का था, एनी बेसेंट का भी है और एम सुब्रमण्यम, एम सुब्रमण्यम अय्यर का भी है, जबकि टी एस अल्काट इनका योगदान नहीं है। जो टी एस अल्काट हैं ये थियोसोफिकल सोसाइटी, थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित है, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? तो आपको ध्यान रखना है कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन में, ठीक है, कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग का आयोग कब नियुक्त किया? तो शिक्षा में सुधार हेतु जो है ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग जो है इसकी नियुक्ति 1917 में की जाती है, ठीक है, 1917 में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के आरंभ का घोतक था, क्योंकि क्योंकि इसने देश के सामने जो है स्वशासन सेल्फ गवर्नमेंट की एक ठोस योजना रखी थी, इसीलिए, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? मतलब बंगाल विभाजन के विरोध में जो है कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन हुआ था। और उसमें भारत के वायसराय कौन थे? तो भारत के जो वायसराय थे लॉर्ड कर्जन थे। स्वदेशी आंदोलन कब शुरू होता है? तो स्वदेशी आंदोलन जो है 7 अगस्त 1905 को शुरू होता है, 7 अगस्त 1905 को। जो बंगाल विभाजन है वो लागू कब होता है? तो बंगाल विभाजन जो है लागू होता है 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है, 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1905 को, 16 अक्टूबर 1905 को जो है बंगाल विभाजन लागू होता है, इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि नोआखली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? तो नोआखली काल में जो है महात्मा गांधी के सचिव थे प्यारेलाल, प्यारेलाल। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और साथ में आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी के जो है पर्सनल डॉक्टर कौन थे? तो डॉक्टर सुशीला नैयर, डॉक्टर सुशीला नैयर जो है प्यारेलाल की सिस्टर थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? तो चंपारण सत्याग्रह था। ये होता कब है? 1917 में, 1917 में, और ये बिहार में स्थित है चंपारण, ठीक है, 1917 में, और चंपारण बिहार में स्थित है। आपको इस बात को भी जानकारी हम दे दें कि जो चंपारण से संबंधित एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, तो आप लोग को चंपारण वाला भी ध्यान से समझना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो जो गांधी जी ने पढ़ाई की थी सामल दास कॉलेज भावनगर में, ठीक है, सामल दास कॉलेज भावनगर में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सबने अवज्ञा का प्रयोग किया? तो चंपारण आंदोलन था, ठीक है, चंपारण आंदोलन कब होता है? 1917 में, चंपारण बिहार में स्थित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी ए बी बोल रहे हैं यहाँ पर ए होगा, ठीक है, गलती से लिख दिया यहाँ पर बी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने जो है यूरोपियन नील बागान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? तो राजकुमार शुक्ल ने, ठीक है, राजकुमार शुक्ल ने, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको यह ध्यान रखना है कि जो राजकुमार शुक्ल है, जो गांधी जी को चंपारण में जो शोषण हो रहा था किसानों के, उसका ध्यान कहाँ पर दिलाए थे? तो लखनऊ में जाके, लखनऊ में, ठीक है, 1916 में गांधी जी से मिले थे और गांधी जी को जो है गांधी जी से आग्रह किए थे राजकुमार शुक्ल कि आप एक बार चंपारण आइए, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि गांधी जी द्वारा भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ पर प्रारंभ किया गया? तो चंपारण में, ठीक है, चंपारण में, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो की खेती मतलब नील की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया, की रचना किसने की? तो इसकी रचना जो है दीनबंधु मित्र ने की, ठीक है, दीनबंधु मित्र ने की, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया? तो चारों ऑप्शन को आप एक बार देख लीजिए किसमें भाग नहीं लेते हैं। जो राजकोट राजकोट सत्याग्रह होता है इसमें भाग लेते हैं, और खेड़ा सत्याग्रह इसमें भी भाग लेते हैं, असहयोग आंदोलन इसमें भी भाग लेते हैं, जबकि बाइकोम सत्याग्रह में जो है गांधी जी प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर उपस्थित नहीं होते हैं, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेज मित्र थे, तो कौन थे? रेवंड चार्ली एंड्रूज थे, ठीक है, रेवंड चार्ली एंड्रूज थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य है, जो अंत्योदय कार्यक्रम है उसका उद्देश्य है गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना, गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो किसने हिस्सा लिया था? कृषक वर्ग नहीं, जनता नहीं, मजदूर नहीं, औद्योगिक कर्मी ने भाग लिया था, ठीक है। औद्योगिक कर्मी ने अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में भाग लिए थे, ठीक है। औद्योगिक कर्मी जो फैक्ट्री में काम करते थे वो लोग, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक, लंबे समय तक एल आई सी सी के खजांची रहे तथा सन 1930 में जो है जेल भी गए, तो किनके बारे में बोला जा रहा है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो कोषा अध्यक्ष रहते हैं और जेल भी जाते हैं, तो उनका नाम है जमुना लाल बजाज, ठीक है, जमुना लाल बजाज, जमुना लाल बजाज, ठीक है। और जेल कब जाते हैं? जेल 1930 ईस्वी में ये जाते हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया? वेरी इंपॉर्टेंट है, तो चंपारण में, ठीक है, चंपारण में कब लेते हैं? 1917 में। गांधी जी जो है दक्षिण अफ्रीका से भारत आते कब है? 1915 में, ठीक है, 1915 में आते हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तो तीन कठिया प्रथा से जुड़ा था, ठीक है, तीन कठिया प्रथा से, तीन बाई बीस, ठीक है, बीस कट्ठा में जो है तीन कट्ठा नील की खेती करना अनिवार्य था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो आपके जो घटना चक्र होता है, मतलब कि सिंपल सी बात है, जो BPSC के प्रीवियस क्वेश्चन होते हैं बहुत ज़्यादा रिपीटेशन होते हैं, तो आपको जो घटना चक्र का ये क्वेश्चन दिया जा रहा है आपको, उसको सारे क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है। हम कितने क्वेश्चन को तो छाड़ देते हैं, जो बहुत ज़्यादा रिपीट होता है उसे हम हटा देते हैं, ठीक है, क्योंकि बार बार एक ही चीज़ को पढ़ाना अच्छा नहीं लगता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में तीन कठिया पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा जाता था? तो तीन बाई बीस मतलब कि बीस कट्ठा में तीन कट्ठा, ठीक है, जो भी बताएं हम, ये कब पूछा है? 2020 में पूछा गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? तो चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए।
राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, जे बी कृपलानी, जयप्रकाश नारायण। तो आपको ध्यान रखना है जयप्रकाश जो नारायण है वो चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी आपके संबंधित हैं। नेक्स्ट है कि अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? तो अखिल भारतीय जो किसान सभा है इसके प्रथम सत्र की अध्यक्षता जो है स्वामी सहजानंद के द्वारा किया जाता है, ठीक है, स्वामी सहजानंद के द्वारा। आपको याद रखना है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है कब की जाती है? तो 1936 में। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, कि इसकी स्थापना कब की जाती है, तो 1936 में की जाती है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो सन 1920 में होती है, ठीक है, सन 1920 में होती है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे, तो कौन थे? लाला लाजपत राय। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस इसकी स्थापना 1920 में होता है और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन होते हैं? लाला लाजपत राय, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला जो है पहला भारतीय कौन था? तो पहला भारतीय थे M N Rai, M N Rai, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन किस अधिनियम से हुआ? तो भारतीय उच्चायुक्त के पद का जो सृजन है भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा होता है, ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? जलियांवाला बाग जो है नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? तो रौलेट रौलेट सत्याग्रह के संबंध में, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है होता कब है? तेरह अप्रैल 1919 को, तेरह अप्रैल 1919 को होता है। रौलेट एक्ट क्या होता है? रौलेट एक्ट क्या होता है? इसमें क्या होता है कि बिना केस के ही शक के आधार पर किसी के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता था रौलेट एक्ट के माध्यम से, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रौलेट एक्ट भारत में लागू किया गया था, तो कब लागू किया गया था? तो सन 1919 में, ठीक है, सन 1919 में इसके माध्यम से बिना केस के माध्यम से, बिना केस पर हुए या शक के आधार पर ही व्यक्ति को गिरफ्तार करके जेल में रखा जाता था और उसकी सुनवाई कोर्ट भी नहीं कर सकता था, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? क्या रीजन था कि जलियांवाला बाग में जो है प्रदर्शन के लिए लोग जमा हो गए थे? तो किचलू तथा सतपाल के बंदी बनाए जाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए, ठीक है, किचलू सतपाल के बंदी बनाने बनाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए जमा लोग हुए थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। जलियांवाला बाग हत्याकांड किसके द्वारा करवाया गया था? तो जनरल डायर के द्वारा, जनरल डायर के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को गोली से मारा गया, किसके द्वारा मारा गया? लंदन में जो है 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को जो है गोली से मारा गया लंदन में, किसके द्वारा मारा गया? तो उधम सिंह के द्वारा मारा गया, ठीक है, उधम सिंह के द्वारा मारा गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 1919 भारतीय इतिहास से संबंधित है, तो जलियांवाला बाग त्रासदी से संबंधित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कलकत्ता से दिल्ली में राजधानी के बदले जाने की फैसला कब की गई थी? तो 1911 में फैसला की गई थी। बंगाल का विभाजन 1905 में होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमृतसर के जलियांवाला बाग में भीड़ का दमन हुआ, तो कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को निम्न में से किसने मार डाला? तो उधम सिंह ने मार डाला, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, और लंदन में गोली मारे थे। नेक्स्ट है कि किसने खिलाफत आंदोलन को जो है हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो 100 वर्ष में भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? तो महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने यह अवसर देखा था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुआ था? तो इलाहाबाद शहर में हुआ था, इलाहाबाद शहर में हुआ था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गांधी के असहयोग आंदोलन में लोगों को शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया, फलस्वरूप सरकार के राजस्व में भारी कमी आई और एक प्रदेश की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने को प्रेरित करने के लिए प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रसारित की जो शराब पीते थे। उस प्रदेश का नाम बताइए। देखिए ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उस प्रदेश का नाम है अपना बिहार, ठीक है, बिहार है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया, क्यों किया था? तो गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन में जो है भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहते थे, इसीलिए। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में प्रारंभ किया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया? तो 1920 में। कब किया? 1920 में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेम क्वेश्चन है, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि इसे बड़ा कर लेते हैं एक बार। किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? तो ये छपरा में सक्रिय थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छपरा में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, छपरा आपके बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस घटना के बाद जो है महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को जो है अपनी हिमालय जैसी भूल बताई? तो चौरी चौरी चौ, चौरी चौरा घटना को, ठीक है, चौरी चौरा घटना को गोरखपुर में स्थित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौरी चौरा जो घटना है ये कब हुआ था? तो 4 फरवरी 1922 को, ठीक है, फिर से लिख देते हैं, 4 फरवरी 1922 को, 4 फरवरी 1922 को जो है चौरी चौरा घटना होता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसके परीक्षा के केवल 20 दिन बचे थे? तो जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये 2016 में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि 1921 के मोपला आंदोलन की जो शाखा थी खिलाफत आंदोलन की शाखा थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1920 और 22 के असहयोग यानी कि 1920 से 22 के बीच में चला के असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में प्रचलित मान्यताओं में से एक यह थी कि उनकी जीत होगी क्योंकि गांधी क्या हैं, गांधी को अंग्रेजों को हराने का तरीका पता था, इसीलिए बिहार में एक कहावत एक तरीके से प्रचलित हो गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये 2015 में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि साराबंदी आंदोलन, ये 1922 लिखा गया है, उसे कर लीजिएगा 1928, ठीक है, गलती से BPSC से लिख दिया था। साराबंदी आंदोलन, साराबंदी आंदोलन किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? जो साराबंदी आंदोलन मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कर ना अदायगी, मतलब कर नहीं देंगे। तो साराबंदी आंदोलन जो है किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साराबंदी आंदोलन जो है गुजरात से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है कि 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो कहाँ पर हुआ था? केरल में हुआ था, ठीक है, केरल में हुआ था, मालाबार एरिया के आसपास। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोपला विद्रोह में क्या था कि जो वहाँ पर किसान थे, किसान मुस्लिम थे, किसान मुस्लिम थे और जो ज़मींदार था वो हिंदू थे, ज़मींदार हिंदू। तो जो किसानों का जो है शोषण किया जा रहा था ज़मींदारों के द्वारा, तो उसी के विरोध में जो है 1921 का मोपला विद्रोह होता है केरल में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के स्थगन संबंधी घटनाओं का सही क्रम इंगित करें। सही क्रम बताना है कि सबसे पहले कौन सी घटना घटती है। देख, सबसे पहले घटना घटती है चौरी चौरा में पुलिस गोली कांड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद उग्र भीड़ जो है पुलिस थाने को आग लगा देती है। सबसे पहले जब वहाँ पर आंदोलन निकला तो पुलिस जो है गोली चला देती है आम लोगों पर। उसके बाद जो है आम लोग जो है थाने में बंद पुलिस को जला देते हैं। उसके बाद गांधी जी द्वारा जो है असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया जाता है और उसके बाद गांधी जी को जो है जेल में डाल दिया जाता है। जब असहयोग आंदोलन वापस गांधी जी ले लेते हैं तो उनको जो है 10 मार्च 1922 को जो है जेल में डाल दिया जाता है गांधी जी को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका क्रम में आपको सजाना था कि सबसे पहले कौन सी घटना घटती है, उसके बाद कौन सी घटना घटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? तो बिहार उड़ीसा के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लॉर्ड सिन्हा है इनका पूरा नाम क्या है? तो सत्येंद्र प्रसन्नो, सत्येंद्र प्रसन्नो इनका पूरा, सत्येंद्र प्रसन्नो सिन्हा इनका पूरा नाम था। साथ में आपको याद रखना है कि 1908 में जो है बंगाल के एडवोकेट जनरल नियुक्त किए गए थे, जो भारत के प्रथम थे। दूसरा पॉइंट याद रखना है कि वायसराय की काउंसिल में कानूनी सदस्य के रूप में शामिल होने वाले पहले भारतीय थे लॉर्ड सिन्हा। नेक्स्ट है कि 1923 और 28 के बीच के काल में जो है भारतीय राजनीति में क्रांतिकारी कार्यविधियों की पुनरावृत्ति का कारण क्या था? क्योंकि गांधी जी जो है असहयोग आंदोलन वापस ले लिए थे, इसी कारण। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हमारे क्रांतिकारी थे जिसमें आपके भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, बटुकेश्वर दत्त, ये सब शामिल थे। नेक्स्ट है कि स्वराज दल की स्थापना, स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई। तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद जो है स्वराज दल की स्थापना की जाती है। स्वराज दल की स्थापना कब की जाती है? तो 1923 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1923 में जो है स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। आपको याद रखना है कि स्वराज पार्टी के जो अध्यक्ष थे सी आर दास थे और मोतीलाल नेहरू जो है इसके महासचिव थे। दोनों लिख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पूछा गया है 2020 में, ठीक है, और ये पूछा गया था आपके 2016 में। कितना नज़दीक नज़दीक क्वेश्चन आपकी रिपीट होता है, तो आप सभी के लिए प्रीवियस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग सारे वीडियो को जरूर देखा कीजिएगा। नेक्स्ट है कि 1922 में जो है गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो चितरंजन दास थे। कौन थे? चितरंजन दास, ठीक है, चितरंजन दास। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो में टोटल हम लोगों ने इकसठ प्रश्न को डिस्कस किए। आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर आप कर दिया कीजिए और Telegram group आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you.